मुसलमानों के लिए किसी देवता से कम नहीं है ये इंसान। हिंदुस्तान के मुसलमानों को दी थी अलग पहचान। मुसलमानों के लिए शिक्षा में लाई थी एक नई क्रांति। इस शख्स की वजह से हिंदुस्तान के मुसलमानों तक पहुँची शिक्षा। दिल्ली में पैदा हुए सैयद अहमद खान के वंश के तार एक तरफ़ पैगंबर मोहम्मद से जाकर जुड़ते हैं और दूसरी तरफ़ मुगलों से। थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड करते हुए और उन्हें गालिब के बगल से निकालते हुए हम अठारह पर आते हैं। ईस्ट इंडिया कंपनी में बतौर क्लर्क नौकरी करते हुए सैयद अहमद खान ने अठारह के गदर पर अपनी किताब असबाब बगावत हिंद में सीधे सीधे तौर पर अंग्रेज़ों को जिम्मेदार ठहराया था। यहाँ एक बात समझने की है। अंग्रेज़ों को लगता था बगावत की आग मुगल दरबार में ऊँचे ओहदों पर बैठे मुसलमानों ने लगाई है। सैयद ने अंग्रेज़ों पर हिंदुस्तानी संस्कृति की अनदेखी करते हुए रियासतों को हड़पने का इल्ज़ाम लगाया। उन्होंने ये भी कहा कि अंग्रेज़ों को अपने राजकाज में मुसलमानों की भर्ती करनी चाहिए, जिससे ऐसे उत्पात फिर न हो। अंग्रेज़ों ने मुसलमानों को इसलिए जिम्मेदार माना था कि एक आईसीएस अफसर विलियम हंटर ने उन पर एक रिपोर्ट पेश की थी। रिपोर्ट के मुताबिक गदर इसलिए हुआ था कि इस्लाम किसी रानी या राजा की ताकत को स्वीकार नहीं करता। लिहाजा मुसलमान शासक रानी विक्टोरिया के खिलाफ उठ खड़े हुए। उधर सैयद को इस बात का बेहद अफसोस रहा कि मुगल जो इस मुल्क पर शासन करने के लिए बने थे, वे एक रोज यूँ बेगाने कर दिए गए। चुनांचे अपनी किताब की एक प्रतिलिपि यानी कॉपी उन्होंने बरतानिया सरकार को इंग्लैंड भेजी। जैसी संभावना थी, वही हुआ। कुछ हुक्मरानों ने उन्हें लानत मलामत भेजी और कुछ अफसरों ने उनकी बात को माना। पर जो भी हो, अंग्रेज़ों ने उनकी किताब को बैन नहीं किया और सैयद साहब ने इसे उनकी दरिया दिली समझा। उन्होंने एक और किताब लिखी। इसमें उन्होंने ये साबित करने की कोशिश की कि इस्लाम और ईसाई मज़हब एक दूसरे के बेहद नज़दीक हैं। वे अंग्रेज़ों के जहन से मुसलमानों के प्रति दुराग्रह को मिटाना चाहते थे। इसमें कोई दोहराई नहीं कि सैयद अहमद खान उस दौर के सबसे ज़हीन इंसानों में से एक थे। गणित, चिकित्सा और साहित्य कई विषयों में वे पारंगत थे। इस बात की गवाही मौलाना अब्दुल कलाम का वो भाषण है जो उन्होंने 20 फरवरी उन्नीस सौ उनचास को एएमयू में दिया था। उन्होंने कहा था, मैं मानता था, मानता हूँ कि वे सैयद अहमद 19वीं शताब्दी के सबसे महान इंसानों में से एक थे। उनका ये भी मानना था कि जो हैसियत बंगाल और हिंदुओं के बीच राजा राम मोहन रॉय की थी, वही कद सैयद अहमद खान का उत्तर भारत में और खासकर मुसलमानों के बीच था।
आज़ाद यही नहीं रुके, उन्होंने सैयद खान को भारतीय मुसलमानों के सामाजिक संघर्ष का झंडा बरदार बताया। सैयद अहमद खान को लगने लगा था कि हिंदुस्तान के मुसलमानों की खराब हालत की वजह सिर्फ उनकी अशिक्षा नहीं, बल्कि ये भी है कि उनके पास नए जमाने की तालीम नहीं है। लिहाजा वे इस दिशा में कुछ विशेष करने की लगन के साथ जुट गए। उनकी इस लगन से हासिल ये हुआ कि जहां भी उनका तबादला होता वहां वे स्कूल खोल देते। मुरादाबाद में उन्होंने पहले मदरसा खोला, पर जब उन्हें लगा कि अंग्रेजी और विज्ञान पढ़े बिना काम नहीं चलेगा तो उन्होंने मुस्लिम बच्चों को मॉडर्न एजुकेशन देने के लिए स्कूल की स्थापना की। फिर उनका तबादला अलीगढ़ हो गया। वहां जाकर उन्होंने साइंटिफिक सोसाइटी ऑफ अलीगढ़ की स्थापना की। हिंदुस्तान भर के मुसलमान विद्वान अलीगढ़ आकर मजलिसें करने लगे और शहर में अदबी माहौल पनपने लगा। उन्होंने तहजीब उल अखलाक एक जर्नल की स्थापना की। इसने मुस्लिम समाज पर खासा असर डाला और ये जदीद यानी आधुनिक उर्दू साहित्य की नींव बना। मौलाना आजाद ने कभी कहा था कि उर्दू शायरी का जन्म लाहौर में हुआ, पर अलीगढ़ में इसे पनपने का माहौल मिला। इससे हम समझ सकते हैं कि सैयद अहमद खान का योगदान कितना बड़ा है। सैयद अहमद खान ने अंग्रेजी की कई किताबों का उर्दू और फारसी में तर्जुमा करवाया। इस्लाम की कुरीतियों पर छीनी चलाई, वे काफिर कहलाए गए, उनके सिर पर फतवा जारी हुआ। इन सब की फिक्र किए बगैर वे सिर्फ एक ही बात बोलते, जो चाहे मुझे नाम दो, कोई परवाह नहीं, अपनी औलादों पर रहम खाओ, स्कूल भेजो, वरना पछताओगे। वे इस कदर जुनूनी हो गए थे कि मुसलमान बच्चों स्कूलों के निर्माण के लिए पैसा इकट्ठा करने की खातिर उन्हें नाटक करना या गजल गाना भी गंवारा था। वे मुसलमानों से अक्सर कहा करते थे कि दुनिया को इस्लाम के बजाय अपना चेहरा दिखाओ, ये दिखाओ कि तुम कितने तहजीब याफ्ता, पढ़े लिखे और सहिष्णु हो। 1875 में उन्होंने मोमडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना की। यही बाद में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी कहलाया। सैयद अहमद खान इसे कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी की तर्ज पर आगे ले जाना चाहते थे, फिर उन्हें सिर्फ एक कॉलेज से ही संतुष्ट होना पड़ा। सैयद अहमद खान को लगता था कि मुसलमान हिंदुओं से हर लिहाज से बेहतर है। 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में जब हिंदी और उर्दू के बीच वर्चस्व की लड़ाई छिड़ी तो उन्होंने हिंदी को जाहिलों की जुबान बताया। दूसरी तरफ मदन मोहन मालवीय जैसे दिग्गज लोग उर्दू को विदेशी जुबान मानते थे। दोनों ही तरफ के लोग भूल गए कि जुबानें मजहबों की नहीं, इलाकों की होती है। अगर देखा जाए तो हिंदी उर्दू के वर्चस्व की लड़ाई थोते राष्ट्रवाद का पहला परिणाम थी।
सैयद अहमद खान ने एक मर्तबा कहा था कि जब हिंदुस्तान से अंग्रेजमय साजो सामान रुखसत हो जाएँगे, तब ये मान लेना कि सिंहासन पर हिंदू और मुसलमान एक साथ काबिज होंगे। महज लफाजी है। उन्होंने ये भी कहा था कि दोनों का संघर्ष तब तक खत्म नहीं होगा जब तक कोई एक दूसरे पर जीत ना पाले। शायद यही द्विराष्ट्र सिद्धांत की बात हो जाती है, पर वहीं खुशवंत सिंह जैसे भी लोग थे जो ये मानते थे कि भारत के बंटवारे की नींव लाला लाजपत राय और बाल गंगाधर तिलक जैसे राष्ट्रवादी नेताओं ने रखी थी। मौलाना आजाद ने एक बार अपने भाषण में सैयद अहमद खान के राजनीतिक ख्यालात को हिंदुस्तान के लिए सबसे बड़ी गलती की उपमा दी थी। उन्होंने कहा था कि शिक्षा और सामाजिक कार्यों की आड़ में सैयद अहमद खान ने जो राजनीतिक एजेंडा चलाया, उसके लिए वे उन्हें कभी माफ नहीं कर सकते। मौलाना आजाद को लगता था कि सैयद अहमद खान के विचारों ने भारतीय मुसलमानों के एक धड़े को गलत दिशा में सोचने पर उकसा दिया और जिसका परिणाम बंटवारा था। यही बात सही है। मोहम्मद अली जिन्ना ने जब आजादी के वक्त बंटवारे की दलील दी थी तो यही कहा था कि हिंदू और मुसलमान ना पहले साथ रहे हैं और ना आगे रह पाएँगे। सो जिस अलीगढ़ मूवमेंट के जरिए सैयद अहमद खान ने देश में मुसलमानों के उत्थान के काम किए थे, वहीं से इंडियन मुस्लिम लीग का जन्म हुआ था। बाकी इतिहास है। कभी-कभी कुछ बनने में कुछ बिगड़ने की तामीर भी छिपी होती है। इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना करने वाले ए ओ ह्यूम ने क्या कभी सोचा था कि उनके द्वारा बनाई गई पार्टी भारत को अंग्रेजों से दूर कर देगी?